Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आप ये देख रहे हैं रेफ्रिजरेटर और ये है सैमसंग का, ये है 225 लीटर डिजिटल। ये बहुत ही अच्छी इसकी बात, मुझे ख़ास बात जो लगी ये है इसकी सेटिंग का सारा चार्ट। यहाँ से ये बाहर से ही सेट हो जाएगा। इसका जो फंक्शन दिया हुआ है सेट करने का, यानी फ्रिज का जो टेम्परेचर आप सेट कर सकते हैं, उसको खोलने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये थ्री स्टार है और थ्री स्टार में भी काफ़ी कुछ अच्छे फंक्शन दिए हुए हैं। अगर आप चाहें तो आप फाइव स्टार भी परचेज़ कर सकते हैं, वो काफ़ी और भी अच्छा रहेगा। इसका डोर बहुत ही पसंद आया मुझे, क्योंकि ओपन करने में ये बहुत ही बढ़िया लग रहा है मेरे को, यानी कि आसानी से खुल पा रहा है। टेन ईयर इसकी वारंटी है, टेन ईयर तक कोई भी प्रॉब्लम है तो कंपनी वाले इसको ठीक करके देंगे। इसमें टोल फ्री नंबर दिया हुआ है, मैं अभी बता दूंगी आपको कहाँ पे दिया हुआ है, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, वीडियो को स्किप ना करें आप, तभी आपको अच्छे से डेमो समझ में आएगा और आपको फंक्शन समझ में आएंगे। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें। ये देखिए, इसका डोर काफ़ी स्पेसफुल है और इसमें आप बड़ी बॉटल भी रख सकते हैं, यानी जैसे कुछ फ्रिज होते हैं उनमें छोटी बॉटल ही रख पाती हैं, इसमें आप बड़ी बॉटल भी बड़ी ही आसानी से सेट कर सकते हैं। काफ़ी स्पेसफुल इसका डोर है। और फ्रीजर मैं आपको दिखा देती हूँ कि फ्रीजर कैसा है। तो ये देखिए, इसका फ्रीजर आप देख सकते हैं। ये अभी फ्रिज बिल्कुल न्यू है, तो मैंने अभी आज ही खोला है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ में इसका वीडियो शेयर कर दिया जाए, तो आप देखते रहिए। और ये मैंने इसमें फाइबर सीट डाली है ताकि ये गंदा ना हो और इसकी जो ये ग्लास है इस पर स्क्रैच ना आए, क्योंकि ये इसमें जब सामान रखते हैं तो स्क्रैच आ जाते हैं, उसके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो इस ये अगर आपके घर पे नहीं है तो आप इसे मंगा सकते हैं, बहुत ज़्यादा महंगे नहीं आते हैं। और इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से इसको परचेज़ कर सकते हैं फाइबर सीट को। फ्रेंड्स, अभी मैंने इसका थर्माकोल भी पूरा नहीं हटाया है, अभी हटाएंगे बाद में, तो पहले आप वीडियो समझ लें कि इसको क्या-क्या कैसे कैसे करना है। ये स्विच टाइप आप देख रहे हैं, प्लग टाइप, लेकिन ये प्लग टाइप नहीं है। ये क्या है कि इसके डोर को ख़राब होने से रोकेगा। ये इसमें नीचे की साइड सेट होगा। ये इसलिए दिया हुआ है कि अगर आप इसके डोर पर ज़्यादा सामान भरते हैं तो उसको ये गिरने से बचाएगा। और दूसरी बात कि ये गेट ख़राब नहीं होने देगा। ये सपोर्टर है गेट का, डोर का सपोर्टर है, तो आप इसको प्लग के पेज के साथ सेट कर सकते हैं। डीफ्रीज करने का बटन दिया हुआ है, यहाँ पे टोल फ्री नंबर दिया हुआ है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप टोल फ्री नंबर से कॉल कर सकते हैं। यहाँ पे इसके सारे दिया हुआ है, सारा कुछ बताया हुआ है कि ये कौन सा मॉडल है, किस सन में इसको लॉन्च किया है और किस टाइप की इसकी कूलिंग है और कितने लीटर का है और कितने लीटर स्टोरेज कर सकता है। यानी ये 225 लीटर का है और 214 लीटर स्टोरेज कर सकता है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा डेमो वीडियो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching the video.